अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम Ammaar Bin Saleem है। तो पिछले कुछ अरसे से मैंने एक चीज़ नोटिस करना स्टार्ट की अपने माशरे के अंदर कि हमारा जो थ्रेशोल्ड है ना पेशेंस का, वो डिक्रीज़ होता जा रहा है। और इसकी रीज़न्स क्या है? जब मैंने इसको इन्वेस्टिगेट किया तो मुझे ये समझ आई है कि इसकी एटलीस्ट दो मेन रीजंस तो हैं। एक तो ये कि फ़ारिग टाइम हमारे पास बहुत ज़्यादा और दूसरा ये कि हमारे पास जो एंटरटेनमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ है वो भी बहुत कम है। फ़ारिग टाइम इस तरह से कि मैंने पहले भी कई दफ़ा बात की कि हमारा ना एक एटीट्यूड है टुवर्ड्स लेजीनेस, हमारी इंक्लिनेशन है कि यार हम ज़रा लेज़ी रहें, ठीक है, काम ज़रा कम करें। मुझे याद है कि मैंने एक बंदे से बात की जिन्होंने मुझे बताया कि ऑफिस से आके वो अगला जो बाकी घर का टाइम है वो सिर्फ सीसीटीवी कैमरे की रिकॉर्डिंग देख के या बाहर जो हो रहा है उसको देख के गुजार देते हैं। भाई आप बंदा सोचता है कि यार how do you have that much time, और अगर आपके पास इतना ज़्यादा टाइम है भी तो how are you actually using it, you are not using it in a productive manner. भाई वो सिर्फ सर्वेलेंस तो आपका कैमरा भी कर रहा है। और जहाँ तक बात है एंटरटेनमेंट की, तो हमारे पास एंटरटेनमेंट के लिए सिर्फ यही है कि भाई हम गाने सुन लें या या ड्रामा देख लें या फिल्म देख लें। फिल्म इंडस्ट्री वैसे ही Pakistan की फ़ारिग है, पीछे रह जाता सारा फोकस ड्रामों पे, और ड्रामा में हमारे पास सिर्फ इतनी इनोवेशन आई कि पहले पाकिस्तानी ड्रामे होते थे, अब हम जो है टर्किश ड्रामा भी साथ साथ देख लेते हैं, ठीक है। तो यानी कि वो जो लव ट्रायंगल जो हमने क्रिएट किया हुआ ना Pakistan में, वो टर्की में भी है। तो वही बीच में मुराद साइड पे दी और हयात वो चल रहा है। और हमने एंटरटेनमेंट की जो डेफिनेशन है उसको ही इतना नैरो रखा हुआ है कि सिर्फ गाने सुनना, वीडियोस देखना, यही बस हमारी एंटरटेनमेंट है। भाई बाहर के मुल्क में ऐसे नहीं होता, तरक्की याफ्ता ममालिक में कार्निवल्स भी होते हैं, थिएटर भी होता है, ओपन माइक नाइट्स भी होती हैं, वहाँ पे गेमिंग को भी एंटरटेनमेंट समझा जाता है, एडवेंचर्स को भी जो है एंटरटेनमेंट समझा जाता है। हमने सिर्फ इसको इस हद तक रखा हुआ है। हमारे एडवेंचर सबसे ज़्यादा क्या होता था कि भाई हम अपनी खाला के घर चले गए एंड that is it. अब ज़ाहिर बात है जिस बंदे ने सिर्फ गया ही खाला के घर होगा सारी ज़िंदगी, तो उसका उसका एक्सपीरियंस, उसकी अंडरस्टैंडिंग ऑफ द वर्ल्ड वो कितनी लिमिटेड होगी, ठीक है। उसके उसके एक्सपीरियंसेस ही कोई नहीं है डेवलप हुए हुए। अब पूरी दुनिया में आपके दो इमेजेस होते हैं आपके मुल्क के, एक सॉफ्ट इमेज होता है, एक हार्ड इमेज होता है। Pakistan का सिर्फ हार्ड इमेज है दुनिया में कि ये जी एक एटमिक पावर है ये, और दूसरा एक फॉल्स इमेज कि जी हम टेररिस्ट को सपोर्ट करते हैं, इनकी इतनी पॉपुलेशन है, ये military might and that's it. Soft image अपना कोई है ही नहीं एज़ कम्पेयर टू इंडिया, जिसने जो कि दुनिया का हर काम बेशक बुरा कर ले, लेकिन क्योंकि उनका सॉफ्ट इमेज इतना ज़्यादा डेवलप हुआ हुआ है कि भाई इंडिया जो है वो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में काम कर रहा है, उनके पास बॉलीवुड है, उनका पॉप कल्चर स्ट्रॉन्ग है, उनकी आईटी इंडस्ट्री स्ट्रॉन्ग है, उनका इमेज ये डेवलप हुआ हुआ है। क्यों? क्योंकि आपने इसको पूरी एक स्पिन दी हुई है, Pakistan ने इस पर कोई काम ही नहीं किया हुआ, ठीक है। हम बेशक कहते हैं कि न्यूजीलैंड चला गया, इंग्लैंड ने जो है अपना टूर कैंसिल कर दिया, हमारे खिलाफ बहुत ज़्यादा लॉबिंग हुई है। भाई लॉबिंग करने से आपको भी किसी ने रोका नहीं हुआ, Pakistan को भी, Pakistan भी हमारा भी फॉरेन ऑफिस है, भाई आप भी कर लें लॉबिंग, आप भी पूरी दुनिया के हर मुल्क से कनेक्टेड हैं। लेकिन आप तब करेंगे ना जब आपने कोई बेसिस डेवलप की होंगी, कोई सॉफ्ट इमेज होगा, और सॉफ्ट इमेज जो है ना वो आपकी एंटरटेनमेंट से मेनली डेवलप होता है, आपकी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से, वो आपका है ही नहीं। एंटरटेनमेंट के लिए आपके पास बजट ही नहीं, आपने कोई इसको कभी कुछ समझा ही नहीं। आपकी अगर बजट 2021 की आप निकाल के देख लें, प्रायोरिटीज़ में है ही नहीं सॉफ्ट इमेज डेवलप करना। ये वो एक चीज़ ऐसी है कि जिस पे ना कि सिर्फ गवर्नमेंट को बल्कि प्राइवेट सेक्टर को भी फोकस करना है कि सिर्फ एंटरटेनमेंट जो है एक ऐसा प्रोडक्ट बन के ना रह जाए जो कि सिर्फ अमीर लोग अफोर्ड कर सकते हैं, बल्कि all the people in all the different segments of the society can afford it, ताकि जो फ्रस्ट्रेशन जो हमारे ग्रास रूट लेवल में जो घुसी हुई है ना, उसको मिनिमाइज़ किया जा सके। तो बहरहाल अपना ख्याल रखिएगा। Please do think about it and spread this video along. Take care. अल्लाह हाफ़िज़।